नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। बीट एक ऐसी सब्ज़ी है जिसे हम बच्चे हो या बड़े काफ़ी कम खाना पसंद करते हैं और अगर हम इसे खाते भी हैं ना तो कैसे खाते हैं, सलाद के तौर पर एक दो स्लाइस हम इसके खा लेते हैं। पर बीट हमारे शरीर के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। फिर आप इसे चाहे कच्चा ही क्यों ना खाएं या फिर इसकी इस तरह से ये बीट की भुर्जी बनाकर ही क्यों ना खाएं। सच्ची में आपको देखने में ये अजीब लग रही होगी पर ये खाने में इतनी टेस्टी लगती है ना गर्मा गर्म रोटी के साथ, बच्चे भी इसे खाना पसंद करेंगे। देखिए उसके लिए देख, आप देख सकते हैं मैंने ये बड़ा सा बीट ले लिया है और इसे मैंने पानी से अच्छे से वॉश कर लिया है। ये हमारे शरीर के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, इसके काफ़ी सारे फ़ायदे होते हैं। तो ये खाना बनता है और इस तरह से भुर्जी बनाकर खाएंगे तो आपको बहुत पसंद आएगा। देखिए बीट को अच्छे से छीलने के बाद इसे हम काट लेंगे और मैं इसमें आधा ही इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि ये काफ़ी बड़ा बीट है। अगर आपके पास छोटा है ना तो आप एक से दो बीट ले सकते हैं। ये बड़ा है तो देख सकते हैं मैंने आधा ही इस्तेमाल किया है और इसे हमें देखिए इस तरह से ग्रेट कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने इसे अच्छे से ग्रेट कर लिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बीट को अच्छे से ग्रेट करने के बाद अब हम गैस को ऑन करेंगे और इसके ऊपर ना मैंने एक कढ़ाई रख दी है। इसमें सिर्फ हम आधी छोटी चम्मच तेल डालेंगे। जैसे ही गर्म हो जाए तो थोड़ी सी राई, चौथाई चम्मच जितनी, एक चौथाई चम्मच जितनी चना दाल और एक चौथाई चम्मच जितनी सफ़ेद उड़द दाल, चार से पाँच कड़ी पत्ते, चुटकी भर हींग। थोड़ा सा इसे आपको भून लेना है ताकि दालें जो है क्रंची हो जाए। उसके बाद एक बारीक कटा हुआ प्याज डाल देना है। प्याज को एकदम लाल होने तक नहीं भूनना, बस हल्का सा गुलाबी होने तक ही भूनें और एक कटी हुई हरी मिर्ची डाल दें। हल्का सा ही समझ लीजिए एक से दो मिनट तक ही प्याज को भूनना है। देख सकते हैं प्याज हल्का सा गुलाबी हो गया तो ये ग्रेट की हुई बीट आपको डाल देनी है, यानी कि कद्दूकस की बीट डाल दे और इसे अच्छे से मिलाइए। और बीट का देखिए नेचुरल कलर ही कितना बढ़िया है। तो ये सब्ज़ी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए अच्छे से मिलाने के बाद स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। बस इसके अंदर ज़्यादा मसाले भी नहीं डालते, ज़्यादा तेल भी नहीं। अच्छे से देखिए इस तरह से मिला लेना है और इसे ढककर धीमी आंच पर दो से तीन मिनट तक पकाना है, यानी कि बिल्कुल लो फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक इसे पका लीजिए। यहाँ पर दो से तीन मिनट हो गए हैं और ये बीट अच्छे से प्याज के अंदर पक गया है। मिक्स कर लेना। यहाँ पर ताज़े नारियल को ना मैंने कद्दूकस यानी कि ग्रेट कर लिया था, तो ये आपको डाल देना है दो से तीन चम्मच जितना। इससे काफ़ी बढ़िया फ्लेवर आता है। अच्छे से इस तरह से मिक्स कर लीजिए और ये बढ़िया सी बहुत ही हेल्दी सी बीट की भुर्जी बनकर तैयार है। गर्मा गर्म रोटी के साथ खाएं। अगर आप वेट लॉस कर रहे हैं तब भी आप ये ले सकते हैं। ये ऐसे भी खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं या फिर रोटी के साथ या मल्टीग्रेन रोटी के साथ ज़रूर ट्राई कीजिए। मुझे कमेंट्स बताएं कैसी लगी recipe. Thank you.